Hello student, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel Apna Vidyalaya. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएँगे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक। तो यहाँ पे
बिना कुछ पढ़े बिना याद किए exam में objective question बिल्कुल सही सही टिक मारना, ठीक है, यानी किस तरह से आप लोग बिल्कुल सही सही किसी भी सब्जेक्ट में, आपके सभी सब्जेक्ट में, ठीक है, सभी क्लास में objective question paper में आते हैं। तो यहाँ पे हम आपको सभी सब्जेक्ट की ट्रिक बताएँगे किस तरह से आप सभी लोग अपने exam में, ठीक है, बिल्कुल सही सही तुक्का मारिए। यहाँ पे हम आपको पाँच जादुई ट्रिक बताने वाले जो कि बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही अच्छी ट्रिक है। अगर आप लोग इस पाँच ट्रिक से, ठीक है, जो पाँच ट्रिक हम आप सभी को बताएँगे, अगर आप लोग इस पाँच जादुई ट्रिक से कोई भी objective question, कोई भी बहुविकल्पी क्वेश्चन किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप लोग ये पाँच ट्रिक से लगाते हो ट्रिक, तो सौ परसेंट गारंटी है, ठीक है, ये सौ परसेंट काम करेगा ये ट्रिक, सौ परसेंट गारंटी। अगर आप लोग इस पाँच जादुई ट्रिक को जान गए, ठीक है, तो आप सभी का पूरे के पूरे जितने भी objective question है किसी भी सब्जेक्ट में, आप लोग पूरे के पूरे सही objective question मार्क कराओगे, ठीक है, पूरे के पूरे सही आप लोग टिक मार्क कराएँगे। और यहाँ पे जो हम आपको पाँच जादुई ट्रिक बता रहे हैं, ऐसा आप सभी को, ठीक है, वीडियो कहीं पर भी पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगा, नहीं कोई आपको ये पाँच ट्रिक कभी बता पाएगा। इसलिए देखिए ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप लोग बहुत ही लकी इंसान हैं जो आप लोग इस वीडियो को देखने चले आए, ठीक है, आपके सामने ये वीडियो मिल गया, क्योंकि इस वीडियो में जो हम ट्रिक बताएँगे वो ट्रिक आपको कोई कभी भी कहीं भी नहीं बताएगा। और ये ट्रिक जो अगर आप लोग यूज कर दिए, ठीक है, तो सौ परसेंट गारंटी है पूरे के पूरे objective question सही होंगे और आपका पूरा का पूरा नंबर बीस नंबर दस नंबर, ठीक है, जितने नंबर का आता है पूरा का पूरा नंबर आपके पॉकेट में हो जाएगा, आपके हाथ में हो जाएगा। तो यहाँ पे हम आप सभी को ऐसे ही ट्रिक बताएँगे। तो सबसे पहले आप लोग देखिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि ऐसे हम आप सभी को बहुत ट्रिक बताएँगे। सिर्फ फर्स्ट ट्रिक देखिए क्या है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको इस ट्रिक का यूज किस तरह से करना है। तो यहाँ पे अगर आपके exam में कोई भी प्रश्न, ठीक है, इस तरह से ईस्वी वाला आगे, यानी इस तरह से सन दिया हो कोई भी प्रश्न में, इस तरह से अगर क्वेश्चन आप सभी के board exam में या कोई भी exam में आ गया तो आपको वहाँ पे कौन से ट्रिक लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसे क्वेश्चन एक दिया है कि जयशंकर प्रसाद का निधन कब हुआ था, ठीक है, और इस तरह से इसमें चार ऑप्शन है। अब यहाँ पे देखिए आपको इसमें कौन सा ट्रिक लगाना है जिससे आप लोग इसमें सही सही जो ऑप्शन है उसको टिक मार सको। तो यहाँ पे देखिए ईस्वी के लिए आप सभी को कौन सा ट्रिक लगाना है, यानी बड़ा या छोटा का ट्रिक, ठीक है, बड़ा या छोटा का ट्रिक, इसका मतलब क्या है आप लोग यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से हम समझाएँगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसमें जयशंकर प्रसाद का निधन कब हुआ था, इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है और इसमें यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसमें से यानी कि कौन सा छोटा है सबसे और कौन सा बड़ा है वही ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे छोटा कौन सा है और सबसे बड़ा कौन सा है, पहले आपको ये ट्रिक लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे बड़ा है उन्नीस सौ यानी सभी में 1900 है, यानी सबसे बड़ा इसमें इक्यावन दिया हुआ है, ठीक है, और अब यहाँ पे सबसे छोटा जो है इसमें सैतीस दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब जो ए वाला ऑप्शन है ये गलत हो गया और डी वाला ऑप्शन है ये भी गलत हो गया। अब आपको सिर्फ यहाँ पे सी और बी, ठीक है, यानी कि बड़ा और छोटा वाला ऑप्शन को देखना, इसमें से जो सही होता है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे क्या है कि इस दोनों में से, यानी दो ऑप्शन में से तो आप, आप लोग जो भी ऑप्शन मार दो, या बड़ा मार दीजिए या छोटा मार दीजिए, ठीक है, जैसा आप सभी लोगों का लक, जैसी आपकी नसीब हो, जैसा आपका माइंड करता हो, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम क्या किए कि इसमें क्या कर दिया, हम छोटा वाला ही मार दिए, ठीक है। यहाँ पे तो जयशंकर प्रसाद का निधन कब हुआ था, तो यहाँ पे हम उन्नीस सौ सैंतीस को मार दिए, सबसे छोटा वाला यही है, इसी को मार दिए दोनों में से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये सही हो गया, ठीक है, क्या हो गया, सही हो गया। आप लोग मिला सकते हो, कहीं पर भी देख सकते हो, ये सन उन्नीस सौ सैंतीस में क्या हुआ था, इनकी निधन हो गया था। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको हम लाइक इस तरह से दिखा देते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब हुआ था, ठीक है, इस तरह से सन दे दिया, यहाँ पे कई सन दिया हुआ है, इसमें से जो सबसे छोटा है वो कौन सा है, यहाँ पे चौरासी है, ठीक है, सबसे छोटा कौन सा है, चौरासी है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन कौन सा राइट हो गया, क वाला ऑप्शन राइट हो गया, यानी कि ये वाला। तो यहाँ पे देखिए सबसे छोटा वाला ऑप्शन। तो इस तरह से आप सभी को क्या करना है कि सबसे छोटा और बड़ा वाला ऑप्शन को मारना है। आप लोग जो भी ऑप्शन दोनों में से मार सकते हो, अगर आप लोग छोटा वाला मार दिए, ठीक है, तो कोई में छोटा भी सही हो सकता है और कोई में बड़ा भी सही हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए दूसरा ट्रिक आ गया, न्यूमेरिकल का ट्रिक, ठीक है। न्यूमेरिकल में आपको किस तरह से तुक्का लगाना है, तो यहाँ पे देखिए जैसे क्वेश्चन दिया हुआ है, एक लेंस की क्षमता प्लस वन डायोप्टर है, ठीक है, तो इसकी फोकस दूरी होगी, इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है और इसमें चार ऑप्शन है। अब यहाँ पे आपको यही वाला लगाना है ट्रिक, यानी कि यहाँ पे न्यूमेरिकल सवाल के लिए भी बड़ा और छोटा वाला ही ट्रिक लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे बड़ा वाला कौन सा है, सबसे बड़ा ये है और सबसे जो छोटा है वो ये है, ठीक है। और ये दोनों को आप लोग बिल्कुल दोनों क्या हो गए, गलत हो गए, इसमें से आपको दोनों में से कोई भी ऑप्शन को सही नहीं मारना है। अब आपको सिर्फ यहाँ पे सबसे बड़ा और छोटा वाला में ही देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहले वाले में मारे हैं छोटा वाला, तो दूसरे में हम मार देते हैं बड़ा वाला, ठीक है। तो यहाँ पे सौ सेमी, क्योंकि यहाँ पे प्लस ही दिया है एक, तो इसलिए हम एक वाला ही मारेंगे, दो वाला क्यों मारेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये वाला ऑप्शन सौ आ गया, सौ सेमी, और यही ऑप्शन सही भी है, आप लोग कहीं भी मिला सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपको तुक्का लगाना है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट, जैसे अगर आपके exam में कोई भी प्रश्न इस तरह से दिया हो, ठीक है, जैसे यहाँ पे निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है, तो यहाँ पे पूछ रखा अम्लीय लवण, अब यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें से देखिए यहाँ पे N H four C L दिया हुआ है, ठीक है, N A H S O four, और यहाँ पे एन ए सी एल, ठीक है, और यहाँ पे ऑप्शन डी है ए और बी दोनों, ठीक है। तो जहां भी कोई भी अगर ऑप्शन आप सभी के किसी भी सब्जेक्ट में आ गया बहुविकल्पी क्वेश्चन, और उस क्वेश्चन में दोनों दिया हो, ठीक है, ए और बी दोनों दिया है, तो वही ऑप्शन आप सभी को बिल्कुल आंख मूंद के बिना सोचे समझे मार देना, ये सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये दोनों क्या है, अम्लीय है। तो इस तरह से जहां भी आए ये क्वेश्चन, दोनों वाला ऑप्शन अगर आप सभी के board exam के paper में कहीं भी आ गया तो आप लोग दोनों वाला ऑप्शन को ही सही मार दीजिएगा, ठीक है। ये मेरी 100% गारंटी है कि ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और ये मेरा ही ट्रिक है, ये हम खुद ये ट्रिक का आविष्कार किए हैं, ठीक है, आप सभी लोगों के लिए। तो आप लोग, हम इतना मेहनत किए तो लाइक करते रहिए और शेयर जरूर कर दीजिएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है चौथा ट्रिक। अगर आपके exam में कोई भी objective question इस तरह से आ गया हो, ठीक है, जैसे यहाँ पे ऑप्शन देखिए दिया हुआ है, यहाँ पे ए बी सी डी, ठीक है, तो इसमें कई दिए हुए, कोई भी कुछ भी ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें भी कुछ ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें भी कुछ ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, और ऑप्शन डी दिया हुआ है सभी। तो जहां पर भी सभी आ गया उसको आपको बिना सोचे समझे सिर्फ हमारे पर कॉन्फिडेंस करके आपको मार देना है, वो 100% सही होगा और आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेगा, ठीक है। ये वाला अगर objective question आ गया सभी, कोई भी क्वेश्चन में अगर इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है और यहाँ पे बहुविकल्पी क्वेश्चन दिए हुए ऑप्शन, तो उसमें से अगर ये वाला सभी वाला ट्रिक आ गया तो आपको यही मार देना है, ठीक है, सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, बहुत ही हम पांचों ट्रिक जो है वो बहुत ही मेहनत से बनाए हुए हैं और ऐसी ट्रिक सिर्फ आपको हमारे ही चैनल पे मिलेंगी, ठीक है। और हो सकता है हमारा ट्रिक को देख करके कोई इसका निर्माण कर दे, ठीक है, ये बात दूसरा है, लेकिन ये ट्रिक सबसे पहले हम आप सभी को दे रहे हैं, ठीक है। इसके बाद है पांचवा ट्रिक कि exam paper में सबसे ज्यादा जो सही होने वाला objective question होता है वो ए और सी होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए शून्य कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का मात्रक है, ठीक है, तो इसमें से ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है, तो इसलिए देखिए इसमें ऑप्शन सी राइट है, ठीक है। इस तरह से देखिए किसी भी सब्जेक्ट में, ठीक है, यहाँ पे देखिए जैसे 144 के अभाज्य गुणनखंडों में 2 की घात है, इस तरह से क्वेश्चन दे दिया, आपको क्या करना है, इसमें पहला ऑप्शन को सही मार देना है, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आपको क्या करना है, यानी आप लोग अगर किसी क्वेश्चन में पहले को सही करते हो, ठीक है, तो इसके बाद आप सभी को नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है, तीसरा को सही करना है, फिर उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन में फिर से आपको पहला या दूसरे को सही करना है, फिर से आपको तीसरे को सही करना है। यानी आप लोग जो भी ऑप्शन मारिए ज्यादातर पहले को सही मारिए या तीसरे को सही मारिए, ठीक है, आप सभी लोगों का पूरा का पूरा सही होगा। अगर आप लोग हमारे इन सभी ट्रिकों का यूज करते हो तो 100% गारंटी आपका 20 नंबर बिल्कुल पक्का है, एक भी नंबर आपका गलत नहीं होगा अगर आप लोग हमारे सिर्फ 5 ट्रिक को जान गए तब, ठीक है, तो इस तरह से ज्यादातर ऑप्शन जो होते हैं वो ए और सी सही होते हैं, तो आपको ए और सी ज्यादातर ऑप्शन मारना है। आप सभी को अपने exam के paper में, ठीक है, इस पांचों trick का यूज करके आपको पूरे objective को सही करना है। अगर इस पांचों trick का यूज आप लोग करोगे तो आपका पूरा का पूरा objective question सही हो जाएगा। ठीक है, तो आपको किसी भी सब्जेक्ट में इस पांचों trick का ही यूज करना है। और आप लोग देखिए इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप पे, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, और इसी तरह अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में पास होने की trick चाहिए तो आप लोग जरूर कमेंट करके बताइए। और वैसे भी हमारे चैनल पे सभी विषय में पास होने की trick बन चुकी है, आप लोगों को इसी वीडियो के लास्ट में चार वीडियो दिखेंगे, उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हो।
आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें और इस वीडियो को प्लीज आप लोग अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks, all the very best, bye bye.